का देखो ऐसा एक अलाकार आप मेरा निवेदन यह है तुम सुबह निकलते हो न जाने कहां कहां भठकते होगे क्या क्या करते हो और कहावत यह है कि घर से खाके निकलोगे तब कोई बाहर खाना मिलेगा अब भूंके पेट निकलोगे तो भूंके ही रहना पड़ता है क्या मतलब कहा ऐसा है सुबह यहां से पेट भरके जाईए चाहे नाश्ता चाहे बोच चाहे सुबह बांद के जाईए और शाम को आकर के यहां भोजन करिए आप रहने और भोजन की कोई दिकत नहीं है जाओ तुम जो काम कर रहो करो कलाकार खोश हो गए समय भीता राजा जी कि तुम आदमी पहचान देते होगा है तो का एक बाताओ हम कैसे आदमी है हमारे बारे में कुछ बताओगे है और भाई सबको अपने लिए जिग्यासा होती है जो अतिशी के पास भी जाते तो उनको अपना हाथ दिखाते हमारा भंशी कहा होगा हमारा क्या है हम कैसे हो तो बाता हो हम कैसे आदमी हमारे लिए बता हो तो कलाकार ने का ऐसा है राजन बुरा नमाने नंबर एक दूसरी बात मृत्यु दंडर ना दिया जाए नंबर दो और तीसरी बात हाथ पैर ना तोड़ा जाए मेरा यह तीन आप बचन मुझको दे रहे तो मैं आपको बताओं कि आ आप कैसे आदमी तीन है ना दो हम जो बड़े राजाजी है न आ पुन के बेटे नहीं जो महराजा ड़े यह टाएंगे ऋना ना कि जो पुछ्सा हो रहा है जाहिए जाके महरानी से बात करीये तुमारानी मैं क्या महराजा का बेटा नहीं हूँ तो महरानी निकारी बेटा यह आपको कैसे पता पणा राजन क्यों का देखे बात दरसल यह है कि जो राजा जी थे वो तो आखेट में और संगीत में और युद्ध म इस सब में वो ब्यस्त रहते थे तो उसी बीच में मेरी मित्रता हमारे जो राज महल में जो रसोया जी थे उनसे हो गई थी तो आप उनके बेटे हैं अच्छा मलट क्या है राजा क्यों जी तुमको कैसे पता पड़ा कि मैं राजा कर वेटा ने हैं तो बहुत का देखे हम यह असली बार मेरी कला पसंद आई थी, यदि आप असली राजा के बेटे होते न, तो उसी दिन कोई बहुत बड़ी रियासत, कोई बहुत बड़ा राजमहल, कोई बहुत बड़ी संपत्ती मेरे नाम कर देते, अब आपने ले दे के एक वक्त की रोटी मुझे दी, तो इतनी छो यहां तक सोच एक रसोये की तो जा सकती है, लेकिल राजा की ऐसी सोच नहीं हो सकती, बड़ों में बड़पन होता है, वो सदेव बड़ी सोच सोच नहीं सोचते हो, तो आप केवन ले दे कोई भोजन तक पहुंच पाए, मैं समझ या, कि आप राजा के वेटे नहीं है, मा चक्रवर्ती समराथ हो, और मैं प्रभू से मांगूंगा, तो क्या मांगूंगा, कोई छोटी मूटी चीज तो मांगूंगा नहीं, और जो मैं मांगूंगा, वो यह दे पाएंगे की नहीं दे पाएंगे, भई बजाने क्या मांगूं, और जो मांग लों दे पाएंगे की यह महाराज मनमन हीम होक्तु किना नहीं माभू मैं जो मांगूंगा कहीं बात खाली ना चली जाए कहीं इनके बसके हुल हो और इतना नहीं मांगते महाराज मनुह आपके रहे हैं प्रभु एकन छानल वलिचित तुम्हें देत अति सुगम गोसाई अगम लाग मोहिनी जुक्रपनाई आपके लिए तो सुगम हो सकती है लेकिन मुझे अपने मन में ही लग रहा है कहीं ऐसा नहों कि वह आपके लिए सुगम नहों कहीं आपना दे पाएं कैसे मनु बोले प्रभु मेरी हालत थीक उसी बेका है जथा दरिद्र विबुधतर उपाई और बहु संपति मांगत सकुचाई जैसे किसी दरिद्र को कल्प वरक्ष के सामने बिठा दो तो कल्प वरक्ष से वो सोचे मांगने में कि ये दे पाएगा की नहीं दे पाएगा कल्प वरक्ष जैकि माताओं बंधों कल्प वरक्ष कि नहीं कर पाएं इसलिए हमारे अवध में कहावत है ध्यान दीजेगा अवध में कहावत है कि ना बलों से भख्वाओं और ना दरिद्र से परस्वाओं कारण कैसे देखिए कभी भी बड़े व्यक्ति से आप ये मत कहिए कि आपको क्या आवश्यक्ता है अगर उसमें बड़पन होगा वो सचमुच बड़ा व्यक्ति होगा तो वो खुछ समझ जाएगा कि क्या आवश्यक्ता है आपको कहने क्या आवश्यक्ता नहीं है वो उधार हmpich बंणाया है यह हैं कि एक बार पर गट अझान कुम्व nutrina पता दो भारत तु वहां महा कालlike अशवर मंदिर है 有तों महा कालेशवर मंदिर में सब दर्शान कुम करें महा काल पर झाल का आप लोग मैं तो भीड तो होगी तो भीड बहुत थी तो जैसे अंदर जाने लगए तो जह हमारे बगल में भागते था उसने दूसरे जगा कि यह भाईया सुन जादा देर रुकने नहीं देंगे शिवलिंग के सामने ऐसा है तुरंट जो मनु कामना हो जैसी भगवान के सामने पहुचो तुरंट मांग लेना क्योंकि खट से वो आगे निकाल देंगे तो फिर पता लगा तुम मांग नी पाया तो फिर क्या करोगे तुम तुम मैंने सुन लिया तो मैंने का देखो भईया गलती से ये करमत देना गलती जो आप करने जा रहे है क्यो माराजी मैंने का कि आप क्या मांग रहे हो जाके क्या मांग लोगे आप और नौकरी ज्यादा ज्यादा विवाह ज्यादा ज्यादा घर बंगला क्या मांग वो सब उनको प्रभू को मालूम है, नमबर एक, और दूसरी बात, एक बात बताईए, न जाने प्रभू ने आपके लिए क्या कल्पना करके रखी हो, क्या उनने योजना बना के रखी हो, बड़ी-बड़ी, क्या भी भक्त के लिए ये भी करना है, भक्त के लिए वो भी करना और आप जाकर के वही छोटी सोच आपकी रोठी कप्ड़ा मकान या नौकरी या बेटी का विवा ये मांगो के जाकर के तो भगवान सोचेंगे कि जब हम तो इसके लिए क्या-क्या सोचे बैठे हैं और ये जब इतने में ही प्रत हो रहा है तो फिर कि देने क्या और शकता है जब इतने में इसको प्रसंथ अमभी जा रही है इसलिये कभी पर मात्मा से कुछ मांगी मत जांदिजे मैं तो कहता हूं ये बात और बाताओं बंदुओं बर्वांचरित मानस में हर मंदिर जो देखिए आपनों तो सब महराजी के आशिरवाज से उनके सानित में तो आप लोग सत्बुद्धी वाले लोग हैं लेकिन जब कोई बड़ा व्यत्ति अपने घर में मंदिर बनाता है न अब उसको ज्यादा नहीं मालूम रहता क्या करना है क्या नहीं कर करूना सागर कीजिये सोई भग इश्रो मनी लाल भारत जी महाराज ने जो भगवान से मांगा था कारण जैसे ही कोई जाने अन जाने मंदिर पर प्रणाम करेगा तो दीवार पर नजर जाएगी और नजर पढ़ते ही वो पढ़ेगा उसरधाली को कि जेही विधी प्रभु प्रसंद मन होई करूना सागर कीजिये सोई माने प्रभु आपका मन जिसमें प्रसंद हो करिये हमारे हमारे हमारी प्रसंता से कोई आपकी प्रसंता में हम प्रसंद है आपकी रजा में हमारी रजा है तो अपने आप वो निवेदन प्रभु से हो जाएगा कहने कार्थ है ब वो उसकी उतनी सोच रहे है इसलिए त्याम दीजिएगा विहीम को रखा गया था जब राज्चिव यग कथा आप लोग भागवत की सुने राज्चिव यग में धर्मराज युदिष्ट्री ने जो काम बाते थे न तो उसमें भीम को बाता था काम परोश्दारी और भंडार भोजन किलाने का कारण अरे वाई जो खाना जानता है न वही खिलाना भी जानता है हाँ आप बताई है यहां इतना अच्छा अच्छा भंडारा क्यों बनता है हां इतना स्वाधिष्ट क्यों बनता है भोजन आप सब दिली पंजाब के लोग है तो दिली पंजाब के लोग तो जब गॉलिज में पढ़ता था तो जब गॉलिज पड़ता था तो दिल्ली से ट्रेंज आती है निजामुदीन, हजरत निजामुदीन, इंटर सिथी, दिल्ली टी उंदार, नव बजे चोड़ती थी उजयन में, तो मैं आग को बता हूँ, आट बजे से सारे दुकान जो प्षचा जो प्रेमा आट डीज से पोहे चाए से लेके समोसा कचवरी सब लोग ऐसे तैयार करके रखते थे, कि वो दिल्ली के ट्रेन आ रहे हैं, मतलँ आज समझ जाही है कि क्या चावी है दिल्ली वालों कि पंजाव लों के, आस वह सब पिक जाता था उनका, दिल्ली वा लेकिन आप क्या करें हो, तो हम आता हो मंजू, धान दीजेगा, तो कहने कारते क्यों, इसलिए अच्छा खिलाते हैं क्योंकि खाना जानते हो, अच्छे से खाना जानते, तो भीम को इसलिए रखा था, अब आप बताईए, जिस घर में किसी को बहुत डायबिटीज हो, जिस में बड़ा केर से लौकी और तुरही पे उसका जीवन चल रहा हो, तो आप पहुच जाएए, तो विश्वास करिएगा कि आपको भी वही लौकी तुरही घाने को मिलेगे, वह आपके लिए छोले नहीं बनवाने वाला, कि पनीर बनवा दे, क्यों, और आप अरे वह आपक पहुच जानता है, तो वह आपको भी वह नहीं घाने देगा, और जो खाना जानता हो, खिनाना जानता है, तो भीम भी इसी प्रकार खाने में मस रहते थे, लेकिन आज कलमत ज्यादा खाने पे ध्यान देए, क्योंकि वह पर्याबनान और सारी चीजें बड़ी प्रदूश दुरियग में, दुरियोधन को क्या काम दिया था, जानते हैं? पैसा बाटो, पैसा बाटो, दान दो, दान दो, क्यों? क्योंकि देखिए, वह जानते थे कि दुरियोधन तो इतना खुल के दान देगा, क्योंकि उसका पैसा तो है नहीं, भाई पैसा है धर्मराज इदिश तो दुरियोधन तो चाहेगा है कि कितने जल्दी ये कंगाल हो जाए, कितने इनकी बेजिती हो जाए, कितना में जादा बाढ़ दू, ये सोचेगा, तो इसलिए दुरियोधन को दिया डान देने वाला काम, लेकिन दुरियोधन नहीं जानता था, भागवान की उसके पर एक किसी खरपा थी, कि वो जितना देता था ना, भंडार उतना बढ़ता रहता था पीछे, अब वो सोचे कि कम खतम क्यों नहीं हो रहा पैसा, क्या कारण है, और मानूम नहीं कि पीछे से भंडार भर रहा है, ये कथा भी कोई दुरियोधन की नहीं है, हमारे हाँ शास्त्रों हो जाएंगे दान देने से, तो ये ऐसा नहीं है, अरे राम नाम के कारणे, सब धन डारा खोए, और मूरक सोचे गिरिगवा, लेकिन वो तो दिन दिन दूना होए, वो पैसा तो धूना चौगना होकर कि आपके पास आएगा, जो आप दान देंगे, जो देने की प्रवत्त जाता है, और दरिद्लों ये जाने का नहीं कैसी मांगा जाता है, लेकिन महराज मनु की आज इस्तिती उस्त दरिद्ल की तरह है, जो कल्प व्रक्ष को देख करके ये बिचार नहीं कर पार है, कि इनसे मांगूंगा जो लो देने ही पाएंगे की दे पाएंगे, तो जठा तरीद्र दिबुधत रुपाई बहु संपति मांगत सकुचाई तासु प्रभाव जान नहीं सोई तथा हिर्दय मम संसय होई मेरे हिर्दय में भी वही शंच है उसी प्रकारते शंच है जैसा तरीद्र को है तो सो तुम जानव अंतर जामी और पुरवव मोर मनोरत स्वामी आप तो सब जानते हैं प्रभू आपको तो सब मालूम ही है अब मैं क्या मांग लूँ आप से तो देखिए हमारे भागवान कितने क्रपालू है माता हूं बंधो भागवान भागत को देते भी है और अगर भागत को मांगना नहीं आ रहा है तो वो क्या लेना चाहिए इसका उपाए भी बता रहे है देने का उपाए भी स्वाम ही बता रहे है जबकि हम लोगों के साथ क्या है कि हम लोग किसी को देते हैं तो यह सोचते हैं कि जितने में हो जाए कम में बात बन जाए इसका दिमाज जादा ना चले लेकिन भागवा मनु आपको कुछ समझनी आ रहा कुछ तो बोलो अरे प्रभू कैसे कढ़ dealt His primitive तो दो पुम्ट वांगो तो तुम कुछे बिहाया थो नीगा निमी अद मांग क्या थे च्शाह्योगों सा सदी वाद दिखुने 27 6, 2 सधेथ के दो आद रहा है मगवान केऊ रहे हैं संद्सा में मलें 1 और 2 की ऑर 1 की मशत्थ में मागना ऑ और मुह को 그것 क्यों हो है आं को आक दीन यह आ रहा क्या पांगना है रंफी मागना ओर आभ्यू मरनाख aut Deb kep जाने दो, सबकुछ छोड़ो, पहले तो सकुछ भिहाय मांगूं रप मोही, मुझे ही क्यों नहीं मांग लेते हो, मुझे ही मांग लो तो, बाद में मांगते रहना जो जो मांगना है, अब पहले मुझे को मांग लो, देहन दीजिए, हम लोग भी यहीं गढ़ण करते हैं, हम लोग भागवान से मांगते हैं, तो भागवान से मांगेंगे तो उतना ही मिलेगा जितना हमने मांगा है, और कभी हम लोग भागवान को ही मांग ले, तो बिना मांगे सब कुछ मिल जाएगा की नहीं, अरे जब प्रभु ही आ गये, तो और पिर मांगने की क्या हुश्यता पड़ी महाराज मनु ने भी कहा कि प्रभु आपने क्या कहा कि आपको मांग लो क्या दिक्क्त है महाराज मनु भूले प्रभु आप ऐसे भी दानी है कि भुढ़ी डानी है महा डानी है लिकिन ऐसे भी दानी है कि है क्या आप लोग फर्चिजेंगि आप लोग किसी कुछ मांगने जाए क्या हॉ चbelow हाँ, यह अवश्य है कि आप लोग अपने आपको भी एक जिगह दे देते हैं, आप लोगों ने अपने आपको समर्पित कर रखा है, स्री स्वामी जी की चरणों में, स्वामी जी की क्रपा में, स्वामी जी की आशिरवाद में, आप बताईए, संतो महात्मा उम, जित्रे भी शाब का भाई भागवान आप ही को तो परेहाँ है esse कितनी बार कहते कि आप लोग हैं जिनके बल पर ऐसे ही सारे संत नहिए जिनके जो आप लोगों के बल पर जो भागत के बल पर फे बूनबोन से घठ बरता है कहने का अर्थ है या तो संद को आप लोग engagement तो भागवान भी भक्त को अर्पित होते हैं, यहां मनु ने कहा, लेकिन उसके अलावा नहीं, कोई मांगने आए तो यह नहीं कहेंगे, क्या हमी को ले लो, तो महराज मनु ने कहा एक बात बताई ब्रभू, क्या आप इतने बड़े दानी हैं, कि क्या आप अपने आपको भी के लिए, मोरे नहीं, अदेय कचुतो ही, तुम जैसे भक्तों के लिए, मैं अपने आपको भी दे देता, मांगो, जो मांगना है, मांगो, अब माताओं, बंधों, मनु ने तो कभी कल्पनाई नहीं कि ती महराज मनु ने,